बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक सौदागर रहता था। उस सौदागर को ऊंट पालने का बहुत शौक था। एक दिन सौदागर ऊंट खरीदने के लिए बाजार जाता है तो उसे वहां पर एक अच्छी नस्ल का ऊंट दिखाई देता है। वो सौदागर उस ऊंट बेचने वाले के पास जाकर उससे ऊंट बेचने की बात करता है। सौदागर और ऊंट बेचने वाले के बीच काफी लंबी सौदेबाजी के बाद वो सौदागर ऊंट को खरीद लेता है और अपने घर लेकर चला जाता है। घर पहुंचने के बाद सौदागर ने अपने नौकर से ऊंट को बांधने और खाना डालने को कहा। तभी नौकर को ऊंट के सीट के नीचे एक छोटी सी थैली मिली। नौकर ने जब थैली को खोलकर देखा तो उसमें बेशकीमती हीरे और जवाहरात दिखाई दिए। ये देखकर नौकर जोर से चिल्लाया और अपने मालिक को कहा कि मालिक, आपने जो नया ऊंट खरीदा है उसके सीट के नीचे से ये हीरे जवाहरात से भरी थैली मिली है। सौदागर ने जब उन हीरों को देखा तो वो भी हैरान हो गया। हीरे बेहद चमकदार, सूरज की रोशनी में तो और ही चमक रहे थे। सौदागर ने अपने नौकर से कहा कि मैंने ऊंट खरीदा है ना कि हीरे, मुझे इन हीरों को वापस लौटा देना चाहिए। मगर नौकर मन ही मन में सोच रहा था कि मेरा मालिक कितना बड़ा बेवकूफ है। तभी अपने मालिक से कहता है, मालिक किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, रख लीजिए। मगर सौदागर बहुत ईमानदार था। उसने अपने नौकर की एक भी नहीं सुनी और वो हीरे की थैली लेकर बाजार पहुंचा और उस ऊंट बेचने वाले को थैली वापस लौटा दिया। अब ऊंट बेचने वाला ये देखकर बहुत ही खुश हुआ और सौदागर से कहा, अब इनाम के तौर पर इसमें से कोई भी हीरा आप चुनकर ले सकते हो। लेकिन सौदागर ने इनाम लेने से मना कर दिया। ऊंट बेचने वाले ने फिर से कहा, आप कोई भी हीरा ले सकते हो। आखिर में सौदागर ने ऊंट बेचने वाले से कहा, दरअसल मैं जब हीरे लेकर आ रहा था तभी जो इसमें दो हीरे सबसे कीमती था वो मैंने पहले ही ले लिया था। ये सुनने के बाद ऊंट बेचने वाले को बहुत ही गुस्सा आया और वो अपने हीरे गिनने के लिए थैली को खाली कर दिया। हीरे गिनने के बाद कहा, मेरे सारे हीरे थैली में सही सलामत है, तो आपने कौन से कीमती हीरे अपने पास रख लिया? तब सौदागर ने कहा, वो दो हीरे का नाम है, एक मेरी ईमानदारी और दूसरी मेरी खुददारी। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जिस इंसान के पास ये दो हीरे हैं, ईमानदारी और खुददारी, वो इंसान दुनिया का सबसे बड़ा अमीर इंसान है। और बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो चंद पैसों के लिए अपना ईमान बेच देते हैं। दोस्तों, ईमानदारी एक पावर की तरह है जिसे कुछ ही लोग हैंडल कर सकते हैं। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।